National Herald case के चलते एक बार फिर Rahul Gandhi की मुश्किलें बढ़ गई हैं। हाल ही में Rahul Gandhi ने नए passport के लिए दिल्ली के Rouse Avenue court में याचिका लगाई, जिसका विरोध BJP ने किया। BJP नेता Subramanian Swamy ने विरोध जताते हुए कहा कि Rahul Gandhi को passport नहीं दिया जाना चाहिए क्योंकि इससे जाँच प्रभावित हो सकती है।
passport की मांग कर रहे हैं, परंतु उसमें अड़चन है कि मेरा जो National Herald case है उसमें आ, उनको जो अंकुश लगी है उसके अनुसार इस पर विचार होना पड़ेगा कि उनको passport दिया जाए या ना दी जाए। जब एमपी थे तो आसानी से मिलती थी, अब वो एमपी नहीं है तो इस पर विचार होना।
Rahul Gandhi की ओर से दाखिल की गई याचिका में कहा गया कि मार्च 2023 में संसद सदस्यता समाप्त होने पर राजनयिक passport जमा करा दिया गया था, लिहाजा अब नए साधारण passport के लिए आवेदन कर रहा हूँ, इसलिए न्यायालय से अनुमति और अनापत्ति मांग रहा हूँ। बता दें, राहुल के खिलाफ देश के अलग अलग अदालतों में कई राजनीतिक मामले दर्ज हैं। नए passport नियम के मुताबिक राहुल को NOC लेनी होगी। राहुल दो प्रमुख मामलों को लेकर जमानत पर चल रहे हैं। पहला मामला National Herald case से जुड़ा हुआ है तो दूसरा मामला आपराधिक मानहानि का है। आपराधिक मानहानि मामले में उनकी लोकसभा सदस्यता तक चली गई है।
For watching the video. If you like it, please press the like button, share your views in the comment section, and please subscribe to India News TV for more such updates.